Hello everyone, welcome to Vidhyashri Acedemy. I hope you are doing well. हम पढ़ने वाले हैं एमपी पटवारी एग्जाम 16 मार्च की फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका कंप्लीट एनालिसिस कि किस तरीके के जीएस के क्वेश्चन, एमपी के क्वेश्चन, इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं साइंस से, जीएस के पोर्शन से। तो 16 मार्च की जो फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था एमपी से, खजुराहो महोत्सव कहाँ होता है। एक्चुअली क्वेश्चन ये पूछा गया था कि 2023 में खजुराहो महोत्सव का कौन सा संस्करण मनाया गया। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा उनचासवां। अगर खजुराहो महोत्सव की बात की जाए तो खजुराहो महोत्सव का आयोजन खजुराहो में, जो कि छतरपुर जिले के अंतर्गत आता है, यूनेस्को हेरिटेज के अंतर्गत शामिल है। 1986 में इसको खजुराहो को यूनेस्को में शामिल किया गया था। और चंदेल वंश के राजाओं ने यहाँ के बहुत ही फेमस मंदिर जैसे कंदरिया महादेव का मंदिर है, पारसनाथ मंदिर है, आदिनाथ मंदिर है, इन मंदिरों का निर्माण कराया था। तो आपको खजुराहो को अच्छे से पढ़ के जाना है। अगर नेक्स्ट शिफ्ट में आपका एग्जाम है तो खजुराहो से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था कि रामसेन रूपसेन स्टेडियम में पहला वनडे वनडे मैच होगा यहाँ पर कब खेला गया। तो जो रूपसेन स्टेडियम है ये ग्वालियर में है और यहाँ पर पहला वनडे मैच खेला गया था 1988 में। तो इस तरीके से आपको एमपी के स्टेडियम से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मध्य प्रदेश एमएसएमई डिपार्टमेंट की स्थापना कब की गई थी? तो 5 अप्रैल 2016 को मध्य प्रदेश सूक्ष्म एवं लघु एवं सूक्ष्म विभाग, विभाग की स्थापना की गई थी। फिर स्पोर्ट्स से क्वेश्चन पूछा गया था कि हरियाणा के नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर दूरी पर भाला फेंका था। तो इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया था, एटी, 87 होगा यहाँ पर, 87.58 मीटर जो था इन्होंने भाला फेंका था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है हिस्ट्री से कि 1761 में पानीपत की लड़ाई के बाद ग्वालियर पर किसने कब्जा किया था। बुक से क्वेश्चन पूछा गया है कि the secret उपन्यास के लेखक कौन है, तो ये रोंडा बर्न्स हैं। वैशाली में सबसे पहले गणतंत्र की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो लिच्छवी वंश के द्वारा वैशाली में सबसे पहले गणतंत्र की स्थापना की गई थी। एमपी से क्वेश्चन पूछा गया है कि उदयगिरी में जो वराह अवतार है तो वो कौन से भगवान का है, तो विष्णु जी का है। और उदयगिरी की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं, तो विदिशा में स्थित हैं। तो एमपी की गुफाएं आपको अच्छे से पढ़ लेनी है। साथी परियोजना, साथी परियोजना मध्य प्रदेश के कितने जिलों में लागू है? तो साथी परियोजना जो है वो मध्य प्रदेश के 26 जिलों में लागू है। नाबार्ड की स्थापना किस 5 ईयर प्लान से की गई? तो नाबार्ड, ये हमने कल भी डिस्कस किया था कि जो नाबार्ड है नाम इसके पहले पूछा गया था फाइव ईयर प्लान से क्वेश्चन, तो यहाँ पर नाबार्ड को पूछा गया है। तो 1982 में नाबार्ड की स्थापना की गई। अब 1982 में की गई, इसका मतलब क्या है कि कौन सा फाइव ईयर प्लान होगा, तो छठवां फाइव ईयर प्लान होगा। इसका मतलब क्या है कि फाइव ईयर प्लान से डेली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको पूरे फाइव ईयर प्लान अच्छे से याद करके जाना है कि किस फाइव ईयर प्लान में कौन सा स्पेशल प्रोग्राम लॉन्च किया गया। जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि गरीबी हटाओ जो नारा है ये किस फाइव ईयर प्लान में दिया गया था, तो ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो संयुक्त सेशन होता है, संयुक्त अधिवेशन होता है, उसको किस आर्टिकल में मेंशन किया गया है, तो आर्टिकल एक वन ज़ीरो एट के अंतर्गत, एक सौ आठ के अंतर्गत संयुक्त अधिवेशन की बात की गई है। भरतनाट्यम, भरतनाट्यम नृत्य का संबंध किस राज्य से है, तो ये तमिलनाडु का नृत्य है। तो आपको सारे नृत्य अच्छे से करके जाना है। जैसे गिद्दा पूछा गया था सेकेंड शिफ्ट में कि गिद्दा का संबंध किस राज्य से है, तो जो फेमस डांस हैं वो किस स्टेट के हैं ये आपको याद रखना है। फिर रीवा में बहुटी जलप्रपात है, तो बहुटी जलप्रपात का संबंध किस नदी से है, तो ये सेलर नदी से है। शक शासकों का अंत किसने किया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा जो है वो शक शासकों का अंत किया गया था। अब बात कर लेते हैं हम साइंस की। साइंस से भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत टफ नहीं है, आपसे बन जाएंगे। विटामिन ए का रासायनिक नाम पूछा है, इसका क्या मतलब है कि आपको सारे विटामिन, उनके नाम, उनकी कमी से होने वाले रोग, उनके सोर्स, विटामिन वाला चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़कर जाना है। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। विटामिन सी का क्वेश्चन भी पूछा गया था सेकंड शिफ्ट में कि खट्टे फलों में कौन सा विटामिन होता है, विटामिन सी होता है। और शायद सुबह वाली शिफ्ट में ही ये क्वेश्चन पूछा गया था कि सूर्य से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है, तो वो होता है विटामिन डी। मतलब आप देख सकते हैं कि एक ही शिफ्ट में विटामिन से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिर एंटीबॉडी का निर्माण कौन करता है, तो लिम्फोसाइट में एंटीबॉडी का निर्माण किया जाता है। पोलियो के टीके का आविष्कार किसने किया था, तो जॉन सॉल्क ने पोलियो के टीके का आविष्कार किया था। कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है, तो कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है हरित लवक को, मीन्स क्लोरोप्लास्ट को सेल का किचन कहा जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कोशिका का जो पावर हाउस है वो किसे कहा जाता है, कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, या आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है, तो लाइसोसोम को कहा जाता है। इस तरीके से आपको सेल वाला चैप्टर अच्छे से करना है क्योंकि इससे एक क्वेश्चन जरूर आएगा। बॉक्साइट किसका अयस्क है, तो जो खनिज हैं और उनके जो अयस्क हैं उसका क्वेश्चन आएगा। तो बॉक्साइट का क्वेश्चन पूछा गया है, ये एल्यूमिनियम का अयस्क है। केमिकल फॉर्मूले से भी एक क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको वो भी अच्छे से करना है। दोलन में किस प्रकार की गति पाई जाती है, तो दोलन में रैखिक गति पाई जाती है। नाइट्रोजन फिक्सेशन का एक क्वेश्चन पूछा गया है कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण जो होता है वो किस फैमिली के पौधों में होता है, तो जो लेग्यूम फैमिली होती है उसके अंतर्गत जैसे कि जो चना दालें वाले पौधे होते हैं उनमें नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रोसेस पाई जाती है। मलेरिया का क्वेश्चन पूछा गया था कि मलेरिया का उत्तर उत्तरदायी है, ऑप्शन थे इसमें बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या फिर कुछ एक ऑप्शन और दिया होगा, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा प्रोटोजोआ। ट्रांसमीटर का क्या कार्य है? तो ट्रांसमीटर के कार्य फिजिक्स से क्वेश्चन पूछा गया है। एंटीबायोटिक के, एंटीबायोटिक से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया है। एक क्वेश्चन आया था डिसीज से रिलेटेड, जो कि जेनेटिक डिसीज है, कि वर्णांधता में, वर्णांधता से पीड़ित रोगी में कौन से कलर में वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर पाता। तो जो हरा और लाल रंग होता है उसमें क्या है, वर्णांधता का रोगी जो है वो अलग-अलग सेपरेट कलर्स को नहीं आइडेंटिफाई कर पाता है। मानव श्वसन में कौन सी गैस छोड़ता है? तो फोटोसिंथेसिस से कल क्वेश्चन आया था और आज श्वसन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा सी ओ टू। ऊष्मा का मात्रक क्या है? डीएनए के स्ट्रक्चर से क्वेश्चन पूछा गया है। विटामिन सी और विटामिन डी से क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये साइंस के कुछ क्वेश्चन थे। अब हम सेकंड शिफ्ट में देखते हैं कि जीएस से क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। मानसिंह विश्वविद्यालय, कल संस्कृत विश्वविद्यालय पूछा गया था, आज मानसिंह विश्वविद्यालय पूछा गया है ग्वालियर। मतलब एमपी की जो यूनिवर्सिटी है, एमपी के जो फेमस कॉलेज हैं, उससे एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा ही जाएगा। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो जो एम हिदायतुल्लाह जी हैं वो मध्य प्रदेश के फर्स्ट जो थे वो न्यायाधीश रहे थे। सिंधु घाटी सभ्यता का मुख्य व्यवसाय क्या है? तो सिंधी, सिंधु घाटी सभ्यता का मुख्य व्यवसाय है कृषि। सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकता है। फिर बुक से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो जो भी ऐतिहासिक महत्वपूर्ण बुक हैं या फिर करंट अफेयर में कोई बुक बहुत अधिक चर्चा में रही तो वो पूछी जाएगी। जैसे पूछा गया है कि अर्थशास्त्र बुक के लेखक कौन है, तो यहाँ पर चाणक्य, विष्णुगुप्त, जो भी आपको ऑप्शन में दिया हो उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर लगाना था। वर्षा वर्मन, देखिए नीरज चोपड़ा का क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया है, सेकंड शिफ्ट में वर्षा वर्मन का पूछा गया है। तो आपसे पूछ सकता है कि मैरी कॉम, निकहत जरीन या फिर जो भी फेमस शरद कमल, ये जो फेमस फेमस खिलाड़ी हैं उनका आपको स्पोर्ट्स याद रख, रखना है कि वो किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं। तो वर्षा वर्मन का संबंध है शूटिंग से। मांडू, ऐसा हो नहीं सकता कि व्यापम एग्जाम ले और मांडू एग्जाम में ना आए। तो मांडू जहाज महल जो है वो किसने बनाया था? एमपीपीएससी पहले भी ये क्वेश्चन पूछ चुका है। तो गयासुद्दीन खिलजी के द्वारा ऐसा प्रमाण मिलता है कि मांडू का जहाज महल बनाया था। मांडू कहाँ स्थित है? तो मांडू धार जिले के अंतर्गत आता है और मांडू को बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे सिटी ऑफ जॉय या अन्य नाम भी हैं। फिर मुकुंदपुर वाइट टाइगर सफारी कहाँ पर स्थित है? तो ये पन्ना में स्थित है। और अभी एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो पालनपुर कूनो में चीते लाए गए वो कहाँ से लाए गए थे? तो वो नामीबिया से लाए गए थे। परमाणु ऊर्जा के आयोग कौन है? तो अब ये किस, किस हिसाब से पूछा है, यहाँ पर ऑप्शन पर डिपेंड करता है।
तो आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश के जो प्रमुख आयोग हैं उनके अध्यक्ष भी आपको कर लेना है। हरित क्रांति से एक क्वेश्चन पूछा गया था, एक राणा की बैठक कब बनाई गई? ये क्वेश्चन एग्जैक्ट समझ में नहीं आया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या पूछा गया था कि अगर किसी का, का एग्जाम हुआ हो तो आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। रिक्टर स्केल से क्वेश्चन पूछा गया था, जो रिक्टर स्केल है ये भूकंप को मापने के लिए स्केल यूज़ किया जाता है। इसमें जो पैरामीटर होता है वो वन टू नाइन तक होता है। एफ आई आर आपके द्वार, एफ आई आर आपके द्वार मध्य प्रदेश में काफ़ी अधिक चर्चा में रहा है। ये मध्य प्रदेश की स्कीम है और पहला ऐसा राज्य है जिसने एफ आई आर आपके द्वार जो है वो लॉन्च किया था। पचमढ़ी कहाँ स्थित है? तो ये एग्जैक्ट क्या क्वेश्चन था कि पचमढ़ी का बताना था, वहाँ पर ऑप्शन में शायद सतपुड़ा दिया गया था, तो ये होशंगाबाद जिसका नाम चेंज करके नर्मदापुरम कर दिया गया है, तो मध्य प्रदेश में होशंगाबाद जिले या नर्मदापुरम जिले में पचमढ़ी स्थित है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध हुआ था। सतखंडा महल कहाँ पर स्थित है? तो दतिया में स्थित है। महल से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको जितने भी मध्य प्रदेश के महल हैं वो अच्छे से करना है। जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि जो जिब्राल्टर है वो किसे कहा जाता है, तो वो ग्वालियर के किले को कहा जाता है। तो इस तरीके से हमने फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में जो भी जीएस के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो डिस्कस कर लिए हैं। कुछ क्वेश्चंस और बचे हैं सेकंड शिफ्ट के, जैसे मध्य प्रदेश का लिंगानुपात कितना है, तो मध्य प्रदेश की जनगणना से एक प्रश्न पूछा जाएगा। मध्य प्रदेश का जो लिंगानुपात है वो प्रति एक हजार पर नौ सौ इकतीस है। बनास नदी का क्वेश्चन पूछा गया था कि बनास नदी का संबंध किस राज्य से है, तो बनास नदी आपको कहाँ मिलेगी? राजस्थान में मिलेगी। मंदसौर का क्वेश्चन पूछा गया था और देखिए मैंने कहा था आपसे जनसंपर्क विभाग जो भी डालता है इमेजेस उसका संबंध एग्जाम से जरूर होता है। ये क्वेश्चन मैंने कम्युनिटी में पोस्ट भी किया था कि जो पशुपतिनाथ है, पशुपतिनाथ में जो शिव मंदिर है, शायद आपको याद होगा यदि आपने देखा होगा तो, वो कितने मुखी है, तो वो आठ मुखी है, ये प्रश्न पूछा गया है। गिद्दा, गिद्दा नृत्य का संबंध कहाँ से है, तो गिद्दा पंजाब का बहुत ही फेमस डांस है। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि पृथ्वीराज चौहान किस राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। अब ये क्यों पूछा गया, इसका पर्पस क्या था, I don't know, but इसका आंसर होगा महाराष्ट्र। पृथ्वीराज चौहान महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। वैदिक काल में वसूला जाने वाला टैक्स क्या कहलाता था, तो बलि कहलाता था। विश्व खाद्य संगठन की जो बैठक हुई थी इसमें किसने, कितने देशों ने पार्टिसिपेट किया था, तो 164 देशों ने पार्टिसिपेट किया था। ये क्वेश्चन करंट अफेयर से पूछा गया है। एक क्वेश्चन एमपी का थोड़ा घुमाकर पूछा गया था कि जो एमपी में पतली रेत वाला टापू है वो कौन सा है, तो इसका आंसर होगा हनुमंतिया टापू खंडवा। अभी तैरता हुआ सोलर प्लांट भी यहाँ पर लगाया गया, तो खंडवा काफ़ी चर्चा में है। आयुष्मान सम्मान निधि कब लॉन्च की गई थी, तो 2019 में लॉन्च की गई थी। ये कूनो वाला क्वेश्चन पूछा गया है क्योंकि काफ़ी चर्चा में रहा था। कूनो अभ्यारण्य में चीते किस देश से लाए गए, तो नामीबिया से लाए गए। कब लाए गए आपसे, आपसे ये भी पूछा जा सकता है, तो 17 सितंबर 2022 को लाए गए थे।
फिर नीति आयोग की सीईओ, क्योंकि अभी फिर से इनका पद चेंज हुआ है इसलिए क्वेश्चन पूछा गया है कि नीति आयोग की सीईओ कौन है। तो पहले तो परमेश्वरन अय्यर जी थे, अब चेंज होके बी बी आर सुब्रमण्यम हो गए हैं। तो it's depend upon your option कि यहाँ पर क्या पूछा गया है, जो नाम दिया गया हो आपको उसके अकॉर्डिंग आंसर लगाना है। फिर स्वच्छ सर्वेक्षण में कौन सा जो शहर है वो टॉप पर रहा है, तो लगातार इंदौर ने ये उपलब्धि प्राप्त की है। तो स्वच्छ सर्वेक्षण में जो है इंदौर फर्स्ट रैंक पर रहा है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। अमेजन बेसिन में जो कितने देश हैं वो साझा करते हैं, तो 9 देश जो हैं इसमें साझा करते हैं। लॉर्ड डलहौजी के द्वारा कौन सी नीति अपनाई गई, तो हड़प नीति अपनाई गई। तो कुल मिला के अगर हम देखें तो बहुत ही हार्ड क्वेश्चन नहीं है, ये क्वेश्चन वही है जो आप जनरली पढ़ते रहते हैं, जीएस का पार्ट है, तो बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। बहुत अच्छे से बहुत समझदारी के साथ पेपर करना है, आपका पेपर डेफिनेटली अच्छा जाएगा। बात मैनेजमेंट की करते हैं तो जैसे कि मैंने कल भी डिस्कस किया था कि अगर आपको पोर्ट्स कॉफ के जितने क्वेश्चन बन सकते हैं बहुत अच्छे से लगा कर जाना है, क्योंकि मैनेजमेंट में आपको जो है 50% क्वेश्चन उसी से दिखेंगे। जैसे कि प्रबंधन से 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं, प्लानिंग से 1 क्वेश्चन है, ऑर्गेनाइजेशन से 2 है, डायरेक्शन से 2 है, कंट्रोल से 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं। फिर जो व्यावसायिक पर्यावरण है उसके 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं। जो अकाउंटिंग है तो अकाउंटिंग के 5 से 6 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये कॉमर्स वालों को काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, बट आप देख लीजिएगा कि अकाउंटिंग वाला चैप्टर आप अच्छे से एक बार पढ़ लें। और जो उपभोक्ता संरक्षण है उससे भी एक क्वेश्चन पूछा गया है। बात कर लेते हैं कंप्यूटर की, तो लैंग्वेज से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। फर्स्ट प्रोग्रामिंग कंप्यूटर कौन सा था, ओपन सोर्स लाइसेंस कौन सा है, सबसे तेज मेमोरी कौन सी होती है, पेरिफेरल डिवाइस क्या होती है, F T P file transfer protocol, P P T slide show, इनकी जो की है वो आपको अच्छे से याद करना है। बेसिक कंप्यूटर से 3 क्वेश्चन, इनपुट आउटपुट मतलब जो इनपुट आउटपुट यूनिट है उनके 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम से 1 क्वेश्चन पूछा गया है। लैंग्वेज, लैंग्वेज में आपको हाई लेवल लैंग्वेज कौन सी है, लो ले, लो लेवल लैंग्वेज कौन सी है, इंटरनेट से 2 क्वेश्चन है, सिक्योरिटी से 2 क्वेश्चन है, एम एस वर्ड से 3 क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक्सेल से 2 हैं, पावर पॉइंट से 2 हैं और मिसलेनियस से 3 से 4 क्वेश्चन पूछे गए हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर किस तरीके से पूछा गया है। बात इंग्लिश की करते हैं तो इंग्लिश में 2 चीज़ें काफ़ी हाईलाइटेड हो रही हैं, एक तो पूछा जा रहा है वॉइस और दूसरा है नरेशन। 3 से चार चार क्वेश्चन इससे पूछे जा रहे हैं। तो आपने यदि इंग्लिश में बहुत अच्छी प्रिपरेशन नहीं की है तो इन 2-3 चैप्टर को आप अच्छे से करके जाइए, आपसे बन जाएगा। डायरेक्शन, डायरेक्ट इनडायरेक्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं 3-4, एरर डिटेक्शन, पैरा जंपिंग और ये एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, इडियम्स, टेंस, तो वही है हिंदी इंग्लिश में तो कॉमन पोर्शन ही है।
अब मैंने हिंदी का यहाँ से अलग से नहीं लिखा है, हिंदी में तो वही है पर्यायवाची, संधि, समास, एक एक मतलब क्वेश्चन जो है वो हर ही चैप्टर से आ रहा है, तो आपको इस तरीके से अपनी तैयारी करना है। तो I hope ये एनालिसिस आपकी तैयारी के लिए महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। आप अपने दोस्त जिनका नेक्स्ट डेज में एग्ज़ाम है उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, डेफिनेटली उनको फ़ायदा होगा। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करने की कृपा करें और अधिक से अधिक जो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो please like, share and subscribe. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।